स्वागत है आप सबका हमारे इस WordPress Course के ट्वेंटी एट्थ वीडियो में, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे अपने WordPress के पोस्ट को या पेजेस को प्राइवेट कर सकते हो। मतलब वो प्राइवेट रहेगा, उसे कोई भी लिंक के थ्रू भी एक्सेस नहीं कर पाएगा। सिर्फ जो आपके एडमिन्स होंगे, जो यूजर्स होंगे, आप सिर्फ वही उसे एक्सेस कर पाएंगे जो लॉग्ड इन होंगे। तो वो आपके काम कब आएगा, जब अगर आप कोई अपने प्रीमियम पोस्ट शेयर करते हो, आप चाहते हो कि आपके जो सब्सक्रिप्शन है, मतलब जो भी सब्सक्राइबर्स है वो आपको कुछ पैसे देते हैं मंथली, सिर्फ उसी के साथ वो विजिबल हो, तो आप उनका यूजर क्रिएट कर सकते हो और वो लिंक उनके साथ शेयर करोगे तो जो यूजर लॉग्ड इन होगा उनके ब्राउजर में सिर्फ उसी को वो शो करेगा। तो काफी काम का ये फीचर है WordPress का। और अगर आपको नहीं मालूम है तो पूरा एक WordPress Course चल रहा है जिसमें मैं स्टार्ट से एंड तक पूरी WordPress वेबसाइट कैसे बनती है वो आपको सिखा रहा हूँ। तो पूरे प्लेलिस्ट को आप यहाँ पे I card से चेकआउट कर सकते हो। तो खैर छोड़िए, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो काफी लोग कहते हैं कि आप कौन सी Web Hosting यूज कर रहे हो इस पूरे WordPress Course में। तो इस WordPress Course में मैं यूज कर रहा हूँ Bluehost की Web Hosting और उसका हम यूज कर रहे हैं चॉइस प्लस प्लान, जिसमें आपको काफी सारे फीचर्स अच्छे खासे मिल जाते हैं और आप बेसिक प्लान भी ले सकते हो। पर यहाँ पे आपको सिर्फ एक ही वेबसाइट होस्ट करने को मिलती है, यहाँ पे आपको अनलिमिटेड मिल जाता है और कई सारे फीचर्स आपको अनलिमिटेड और अनलिमिटेड मिल जाते हैं। फ्री डोमेन भी मिल जाता है, फ्री सीडीएन मिल जाता है, email marketing tool, website migration और डोमेन प्राइवेसी सब कुछ इस प्लान में मिल जाता है, इसलिए बेस्ट है और खुद WordPress इसे रिकमेंड करता हूँ। और ये प्लान बेस्ट क्यों है इसका मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया जो आपको I card में दिख रहा होगा कि, कि आपको एक बेस्ट होस्टिंग कैसे सिलेक्ट करनी चाहिए आपके वेबसाइट के लिए। और वो देखने के बाद अगर आपको Bluehost से कुछ भी बाय करना है, कोई भी होस्टिंग बाय करने का मन में आ रहा है तो मेरे अफिलिएट लिंक से बाय करना, उसके लिए आपको मेरी तरफ से एक बोनस मिल जाएगा। जो इस Bonus Gift में मैं आपको करीब पाँच सौ तेईस डॉलर प्लस के गिफ्ट्स को आपको आपके साथ शेयर करने वाला हूँ फ्री में। और इस गिफ्ट बॉक्स में आपको कई सारे प्लगइन्स और प्रीमियम थीम मिल जाएंगे। ये सब ओरिजिनल थीम है, कोई जीपीएल या नल नहीं है। और उसको कैसे क्लेम करना है उसका वीडियो यहाँ पर है, तो आप जब इस पेज पे लैंड करोगे इसका डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। यहाँ से इस वीडियो को चेकआउट करना, वीडियो पूरा देखना और उसके बाद ही इसको क्लेम करना, वरना आपको कोई भी मिस्टेक होगा तो आपको एक गिफ्ट नहीं मिलेगा। तो स्टेप बाय स्टेप पूरा मैंने बताया कि इसको गिफ्ट को कैसे आपको क्लेम करना है। अभी आपको मैं पोस्ट के सेक्शन में बता देता हूँ क्योंकि कोई पेज बनाया नहीं मैंने, बाकी सेम मेथड आप पेज में यूज करते हो और सेम उसी तरीके से वो भी प्राइवेट हो जाएगा। तो किसी भी पोस्ट को या पेज को प्राइवेट करने के दो मेथड्स है। तो पहले आपको मैं पोस्ट दिखा देता हूँ कि कैसा दिख रहा है नॉर्मल, और इनकॉग्निटो टैब में ओपन करता हूँ क्योंकि कोई भी यूजर लॉगिन नहीं है। और डैशबोर्ड में यहाँ पे आने के बाद आपको क्लिक करना है क्विक एडिट पे। सिंपल आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलता है प्राइवेट का, आपको उसको चेक मार्क करना है और यहाँ से कर देना है अपडेट। तो अब ये क्या पोस्ट हमारा प्राइवेट हो गया। तो जो भी यूजर लॉगिन है, जैसे यहाँ पे मेरा इस ब्राउजर में यूजर लॉगिन है तो ये इसको विजिबल होगा। इसको मैं यहाँ से करता हूँ रिफ्रेश, तो आप देखते हो ये मुझे विजिबल है और यहाँ पे लिखा हुआ रहा है प्राइवेट। तो आपके जो भी सब्सक्राइबर्स है, जो भी आपने यूजर्स यहाँ से क्रिएट किए होंगे, या फिर अगर आप चाहते हो किसी को यूजर क्रिएट करना तो आप एक नया यूजर बना दोगे, जो आपको मैं आगे के वीडियो से बताऊंगा कि कैसे यूजर बनते हैं, मैनेज होते हैं। सिर्फ उन्हीं को ये पोस्ट दिखेगा, बाकी किसी को ये विजिबल नहीं होगा। कोई भी किसी के पास भी अगर ये लिंक भी आ जाएगा तो उसे ये वाला एरर शो होगा कुछ इस तरीके से। उसको मैं यहाँ से करता हूँ रिफ्रेश, तो आप देखते हो यहाँ पे उसको 404 एरर आ रहा है क्योंकि ये Private Page है। इस तरीके से आप अपने पोस्ट को प्राइवेट कर सकते हो। फिर आपको अगर प्राइवेट नहीं करना है तो यहाँ से वापस आने के बाद अनचेक करके अपडेट कर दोगे तो वो प्राइवेट नहीं होगा। बाकी जो दूसरा मेथड है वो है एडिट में जाने के बाद, एडिट में आने के बाद आप यहाँ से विजिबिलिटी सेट कर सकते हो। पब्लिक रखना तो पब्लिक रहेगा, कोई भी लिंक के थ्रू से विजिट कर पाएगा। प्राइवेट हमने करके बता दिया मैंने आपको, आप यहाँ से भी प्राइवेट करके अपडेट करोगे तो प्राइवेट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप अपने पोस्ट को प्राइवेट या पेज को भी प्राइवेट कर सकते हो अपने WordPress के। तो ये था इस वीडियो में, Umeed karta hu aapko जरूर पसंद आया होगा। और इस पूरे WordPress Course के प्लेलिस्ट को फॉलो करने के लिए आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, आप प्लेलिस्ट को चेकआउट कर सकते हो। और आगे आने वाले वीडियोस देखने के लिए चैनल को SUBSCRIBE कर देना, वो भी आप यहाँ से कर सकते हो। और, और क्या मिलता है अगले वीडियो में।